Hello everyone, welcome to ixamBee. स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आपका EPFO SSA का एग्जामिनेशन अभी जो उसके फॉर्म फिल हुए थे अप्रैल में, उसके फॉर्म फिल हो चुके हैं और डेट्स अभी जो हैं वो भी क्लियर नहीं हुई है, बट एक्सपेक्टेड डेट जो है आपकी वो फर्स्ट वीक ऑफ जून की जो है वो बताई जा रही है। तो अगर आपने उसकी भी तैयारी स्टार्ट नहीं की है और आप अभी सिर्फ अभी आप डेट का वेट कर रहे हैं तो ऐसा, ऐसा आप मत कीजिए, क्योंकि एग्ज़ाम आपका जून में हो सकता है। आज अभी, अ, 22 मई है, लेकिन, अ, 10-12 दिन बाद आपका एग्जाम की डेट किसी भी दिन आपकी एग्जाम की डेट आ सकती है। तो उसकी तैयारी आपको अच्छे से करनी है और उसी को ध्यान में रखते हुए हम आपके लिए एक सीरीज लेकर आए हैं जिसमें मैं आपको रीजनिंग के कुछ मॉक टेस्ट यहाँ पर कराने वाला हूँ। ये सारे मॉक टेस्ट आपके जो आपका एग्जामिनेशन है, जो आपका पूरा पैटर्न जैसा आने वाला है, उसी पर ये बेस्ड होने वाले हैं। यहाँ पर कुछ मिक्स क्वेश्चन मैं आपको कराऊंगा जिनको करने के बाद आपको काफी हेल्प मिलेगी आपके एग्जाम में। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। हम करने वाले हैं रीजनिंग के, रीजनिंग का आज मॉक टेस्ट 1। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो कुछ क्वेश्चंस हैं यहाँ पर, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कुछ क्वेश्चंस हैं। तो ये आपके जो रीजनिंग के अलग-अलग टॉपिक्स हैं, सबको मैंने मिक्स करके यहाँ पर आपके लिए एक मॉक टेस्ट बनाया है, एक सेट बनाया है। कुछ क्वेश्चन यहाँ पर करेंगे हम, उनको समझेंगे और अगर आपको चीज़ क्लियर नहीं है तो यहाँ से इस वीडियो के बाद आपको चीज़ें थोड़ी सी क्लियर जो है वो हो जाएंगी। ओके, पहला क्वेश्चन है आपके सामने, in each of the following questions select the related letter number from the given alternatives. ठीक है, आपके सामने कुछ यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं, तो आपको ये बताना है कि जो मतलब इसका जो मतलब यहाँ पर आपका इससे होने वाला है, ठीक है, जो राजघाट का मतलब, राजघाट का मतलब जो आपका इससे होगा, तो वो आपका यहाँ पर गांधी का मतलब, महात्मा गांधी का मतलब यहाँ पर किससे आपका होने वाला है। ठीक है, ये आपका यहाँ मतलब है। तो राजघाट में आपको पता है कि राजघाट में किसकी, महात्मा गांधी की जो समाधि है वो बनाई गई है वहां पर। तो शांतिवन में, शांतिवन में इनमें से किस लीडर की, किस पॉलिटिशियन की यहाँ पर समाधि होगी? तो लाल बहादुर शास्त्री की, राजीव गांधी की, जवाहरलाल नेहरू या फिर इंदिरा गांधी। तो सही आंसर इसका है जवाहरलाल नेहरू। जो आपके जवाहर, जो हमारे जवाहरलाल नेहरू थे, ठीक है, उनकी जो समाधि है वो यहाँ पर कहाँ है, वो शांतिवन में है, उसका नाम शांतिवन है। ठीक है, चलिए, तो ये इसके यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। Next, in each of the following questions choose that set numbers from the, uh, four alternative sets that is similar to the given set. आपके सामने यहाँ पर तीन ऑप्शन यहाँ पर गिवन है, ठीक है, आपके सामने यहाँ पर तीन ऑप्शन गिवन है। आपको बताना है कि जो रिलेशन इनका आपस में है वो रिलेशन यहाँ पर इन चारों का भी, चारों में से किन तीन का आपस में होना चाहिए, ये आपसे यहाँ क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है। तो अब आप देखिए यहाँ पर कि 19 में और 114 में क्या कॉमन है और फिर 114 में और 228 में क्या कॉमन है। तो अगर मैं यहाँ पर करूं 19 की मल्टीप्लाई अगर मैं 6 में करता हूं तो मुझे 114 मिल जाता है। ठीक है, छह नम चौवन पांच, छह छह एकम छह पांच ग्यारह। और जब मैं 114 को 2 से मल्टीप्लाई करूंगा तो मुझे दो सौ अट्ठाईस मिल जाएगा। ये देखा आपने, ठीक है। तो यहाँ पर क्या रिलेशन है कि पहले मल्टीप्लाई आपको यहाँ पर सिक्स में करनी है और फिर मल्टीप्लाई आपको यहाँ पर दो में करनी है, तो आपका जो रिलेशन है वो सेटिस्फाई यहाँ पर आपका हो जाएगा। तो फाइव इंटू सिक्स कितना होता है, थर्टी, और थर्टी इंटू टू कितना होता है, सिक्सटी। तो पहला ही आपका आंसर यहाँ पर बिल्कुल सेट हो जाएगा कि पहला रिलेशन जो है वो सेम हमारे क्वेश्चन से बिल्कुल ठीक मैच कर रहा है, ठीक है। चलिए बाकी तो क्योंकि यहाँ पे यहाँ से एक ही ठीक होगा, बाकी तीन ठीक हो नहीं सकते, तो ऑटोमेटिकली क्या हो जाएंगे, गलत हो जाएंगे। सिर्फ पहला यहाँ पर आपका बिल्कुल सही आंसर पॉसिबल है। ओके, चलिए next, in the following question select the odd number from the given alternatives. आपके सामने यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से आपको ये बताना है कि इसमें से ऑड नंबर कौन सा होगा आपका, ठीक है। तो 59 है, 43 है, 37 है या फिर 81 है, ये आपसे पूछा गया है। अब आप जरा यहाँ पर देखें, ठीक, तो इसमें से आप देखो 59, 43, 37, ये हमारे नंबर जो हैं थोड़े से अटपटे से नंबर हैं। एक नंबर मुझे यहाँ पर परफेक्ट स्क्वायर दिख रहा है जो कि मेरा 81 है, और 81 मेरा किसका स्क्वायर होता है, 9 का स्क्वायर होता है 81। बाकी मुझे यहाँ पर कोई भी स्क्वायर नहीं दिख रहा है। 59 किसी का स्क्वायर नहीं है, 43 किसी का स्क्वायर नहीं है, 37 किसी का स्क्वायर नहीं है। तो यहाँ पर बचा सिर्फ एक ही ऑप्शन 9, क्योंकि ये क्या है, एक परफेक्ट स्क्वायर है। ओके, यहाँ पर क्या है, एक परफेक्ट स्क्वायर है। फाइन, चलिए I hope आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। आगे चलते हैं, चलिए बात करते हैं अभी EPFO social security assistant के Online Course की। अगर आप अगर आप कहीं से भी इसकी तैयारी नहीं कर रहे हैं और हमारे साथ आप इसकी अगर तैयारी करना चाहते हैं ixamBee के साथ, हम आपको तैयारी कराते हैं फिफ्टी परसेंट फास्टर। आप नीचे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक होगा, वहां जाकर आप हमारे कोर्स में एनरोल कर सकते हैं, वहां जाकर आप हमारे कोर्स का डेमो भी देख सकते हैं। हमारे मॉक टेस्ट जो है बिल्कुल फ्री है, आप जाइए हमारी वेबसाइट पर और मॉक टेस्ट को एक बार जरूर ट्राई कीजिए। अगर आप ये कोर्स लेते हैं EPFO, इसमें आपको क्या मिलेगा, इसमें आपको वीडियो लेसन मिलेंगे पर्टिकुलर सब्जेक्ट्स के, आपको स्टडी नोट्स मिलेंगे, आपको प्रैक्टिस टेस्ट मिलेंगे, आपको मॉक टेस्ट मिलेंगे और आपको वीकली यहाँ पर क्या है ऑनलाइन क्लासेस भी मिलेंगी। अगर आपको ऑनलाइन क्लासेस चाहिए, हर तरह की सुविधा आपको यहाँ पर दी जाएगी आपको इस कोर्स में। तो फटाफट से जाइए और आप इसमें कोड EPFO forty code भी लगा सकते हैं, जिस, जिससे कि आपको क्या क्या मिलेगा, फ्लैट फोर्टी परसेंट ऑफ जो है वो मिल जाएगा। तो जाइए हमारी वेबसाइट पर, ये हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है nine two zero double five two four zero two eight, W W W dot I ixamBee dot com, ये हमारी वेबसाइट है। यहाँ पर जाके आप हमें अगर वेबसाइट से, से जाना चाहें तो आप वेबसाइट से चले जाइए, या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक होगा, डायरेक्टली आपको कोर्स तक ले जाएगा, वहां जाके आप आपकी बात हमारे मेंटोर से हो जाएगी और फिर वहां से आप हमारे कोर्स को आप आपके अगर आपको और जानना है इस कोर्स के बारे में तो आप वहां से वो पता कर सकते हैं। ओके, चलिए next, find the odd one out from the following options. ठीक है, आपसे पूछा गया है कि ऑड वन आउट पूछा गया आपसे फॉलोइंग ऑप्शन में 68 दिया है, 8 दिया है, 125 और 11 दिया है, 261 और 16 दिया है, 365 और यहाँ पर आपको क्या दिया है, 19 जो है वो दिया हुआ है। तो जरा मैं देखूं यहाँ पर कि 68 और पहले देखिए कि इनमें आपस में जो दो जो दो नंबर्स आपको गिवन है इनमें आपस में क्या रिलेशन जो है वो बन सकता है, पहले आपको यहाँ पर ये पता करना है। तो मैं अगर यहाँ देखूं कि 8 का स्क्वायर जो होता है वो 64 होता है, लेकिन यहाँ पर 68 आपको गिवन है, तो मैंने इसमें अगर 4 को ऐड किया तो मुझे मिल जाएगा 68। ठीक है, इसमें आते हैं 11 का स्क्वायर जो है वो आपका होता है 121, इसमें अगर मैं 4 को ऐड कर दूं तो मुझे मिल जाएगा 125 जो कि यहाँ पर गिवन है। ठीक है, अगर मैं बात करूं 16 की, 16 का स्क्वायर जो है मेरा वो 256 होता है, और इसमें अगर मैं 4 को ऐड करूं या फिर 5 को ऐड करूं तब जाकर मुझे 261 मिलेगा। और ऐसे ही 19 का स्क्वायर जो है वो आपका 361 होता है, और इसमें मैं अगर 4 को ऐड करता हूं तो मुझे 365 मिल जाएगा। तो आप इन देखिए यहाँ पर इन चारों को, इन चारों पार्ट्स में यहाँ पर क्या गिवन है। यहाँ पर एक चीज जो है वो सब में कॉमन है, सिर्फ एक ही ऑप्शन में एक चीज कॉमन नहीं है जो है आपका square plus four, square plus four, square plus four, और यहाँ पर क्या है स्क्वायर प्लस फाइव है। तो इसमें से क्या हो जाएगा, यही हमारा ऑड वन आउट हो जाएगा। ठीक, तो ये हमारा सही आंसर यहाँ पर है। ठीक है जी, चलिए Select the correct mirror image of the given combination when the mirror is placed at PQ as shown below. आपके आपसे यहाँ पर पूछा गया है, क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि मिरर इमेज आपको यहाँ पर इस क्वेश्चन की फाइंड करनी है। मिरर आपके सामने ये है, यहाँ पर ये आपके सामने मिरर है। ओके, अब मिरर में क्या होता है, जो राइट है वो आपका लेफ्ट बन जाएगा, जो लेफ्ट है वो आपका एक्सट्रीम राइट बन जाएगा। ये इसकी पहली प्रॉपर्टी होती है। तो अगर मैं इसको मिरर को इस तरफ अगर मैं प्लेस करना करता हूँ, ठीक है, तो मेरा एम जो है, सबसे पहले मेरा एम जो है वो यहाँ पर आएगा उल्टा। तो अब जरा इसी इसी से आप इसको निकाल सकते हैं कि एम जो है स्टार्टिंग सिर्फ एक ही नंबर से हो रही है और किसी में एम से स्टार्टिंग हो ही नहीं रही है यहाँ पर। तो यही आपका यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। बाकी इसमें आगे आपको जाने की जरूरत पड़ेगी नहीं। यहाँ पर आपका एम आएगा, फिर आपका वन जो है वो इस, इस तरह से बन के आएगा, फिर आपका फोर जो है वो इस तरह से बन के आएगा। तो ऐसे उल्टे मतलब इमेज आपकी ऑपोजिट हो जाएगी, लेकिन प्लेसिंग जो है, प्लेसिंग वो चेंज हो जाएगी, राइट टू लेफ्ट हो जाएगी प्लेसिंग जो आपके पूरे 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 के पूरे सेट की है, और नंबर्स उसमें आपके उल्टे हो जाएंगे। ओके, तो I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। आगे चलते हैं। In a certain code language, B E H O L D is written as B D E H L O, indeed is written as D D E I I N, और C O U R S E कैसे लिखा हुआ है, is written as, तो इसको हम कोर्स को में निकालना है। ठीक है, आपसे यहाँ बोला गया है कि बिहोल्ड को आपने ऐसे लिख दिया, ठीक है, चलो लिख, लिखते हैं जो उन्होंने बताया गया है। बिहोल्ड को उन्होंने कैसे लिखा है यहाँ पर, ये आपका बी है, ई है, एच है, ओ है, एल है, डी है, इसको यहाँ पर लिख दिया उन्होंने B D E H L O, ये आपका पहला पार्ट हो गया। ओके, फिर उन्होंने लिखा है यहाँ पर इंडीड को I N D double E D, इसको यहाँ पर कैसे लिखा है, D D E D D E E I N. Okay, अब आपसे यहाँ थर्ड वाला पार्ट पूछा है, तो पहले जरा हम इन दोनों में जो क्या चीज़ें कॉमन है पहले वो निकाल लेते हैं कि, कि इन दोनों में क्या पैटर्न लगाया गया है। तो मैं जरा यहाँ पर देखूं कि ये नंबर हमें एज इट इज दे दिया, ये लेटर हमें एज इट इज दे दिया, वर्ड हमें एज इट इज दे दिया, लेकिन यहाँ पर क्या है, इसको उन्होंने अल्फाबेटिकल ऑर्डर में लिखा है। जैसे बी के बाद डी आएगा, डी के बाद ई आएगा, ई के बाद एच आएगा, एच के बाद एल आएगा और एल के बाद क्या आएगा, ओ आएगा। ऐसे ही यहाँ पर स्मॉल लेटर, फिर बड़ा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा। तो यहाँ पर अल्फाबे-, अल्फाबेटिक, यहाँ पर अल्फाबेट्स को क्या है, क्या किया गया है, असेंडिंग ऑर्डर में लिखा गया है। ठीक है, किसमें लिखा है यहाँ पर, असेंडिंग ऑर्डर में अल्फाबेट्स को यहाँ पर लिखा गया है। ओके, ये यहाँ पर इसका, अ, या इसका लॉजिक है। तो जरा हम इसको पर देखें। ठीक है, अब अगर मैं कोर्स को लिखूं यहाँ पर C O U R S E, तो अब देखिए सी तो सबसे पहले आएगा ही आएगा, सी के बाद आता है हमारा ई, ई के बाद आएगा हमारा ओ, तो बस सी ई ओ तो हमारा सही है। उसके बाद आता है हमारा आर एस और टी के बाद यू, तो C E O R S U देखिए यहाँ पर क्या है, फोर्थ में है। ठीक है, फोर्थ जो है आपका यहाँ पर सही आंसर क्या हो, यहाँ पर हो जाएगा। ठीक है, चलिए आई होप आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। आगे चलते हैं। Select the option that is related to the third word in the same way as the second word is related to the first word. तो यहाँ पर बोला गया है कि फर्स्ट लेटर का जो मतलब आपका सेकंड से है, ऐसे ही सेकंड का आपका थर्ड का आपका फोर्थ से होना चाहिए, ये आपसे यहाँ बोला गया है। ठीक, चलिए, तो लाइब्रेरी में क्या है, यहाँ पर लाइब्रेरी कलेक्शन जो है वो बुक्स से बताया गया है। तो मतलब क्या है कि लाइब्रेरी के अंदर आपकी बुक्स होती हैं। तो म्यूजियम के अंदर आपका क्या आएगा, बिल्डिंग आएगी, बिल्डिंग के अंदर तो म्यूजियम बनता है तो, तो नहीं आ पाएगा। पीपल तो यहाँ पर नहीं होते, म्यूजियम में लोग भी होते हैं, मूर्तियां भी होती हैं, बहुत चीजें होती हैं, बट पीपल का तो हर जगह है, पीपल का मतलब म्यूजियम से है ही नहीं। गैलरी जो है भी नहीं होती। आर्टिफैक्ट जो होते हैं, ठीक है, म्यूजियम में क्या होता है, संग्रहालय होता है म्यूजियम का मतलब, और वहां पर क्या होती है, जो जो हम चीजें बनाते हैं, पुरानी चीजें जो यहाँ पर रखी जाती हैं, नई चीजें वहां पर रखी जाती हैं, तो आर्टिफैक्ट जो है वो, ठीक है, जो जो आर्ट वाली चीजें वहां पर रखी जाती हैं, तो artifact will be the right answer for this museum. Okay, I hope आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। आगे चलते हैं। Three eight two, three double two, two seven two, two three two, two zero two question से साफ साफ पूछा गया है कि सीरीज का क्वेश्चन है, क्वेश्चन हमारा क्लास में लगाया गया है तो मिसिंग नहीं है। अगली सीरीज यहाँ पर आपसे पूछी गई है। अब सीरीज जो है वो आगे आगे बढ़ती जा रही है। सीरीज को करने का तरीका क्या होता है, सीरीज में अगर आपका जो डिफरेंस है, ठीक है, पहले हम दो दो डिजिट का डिफरेंस निकालते हैं। डिफरेंस जो है अगर आपका बहुत तेजी से बढ़ रहा हो तो उसमें हम उसको मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई वाला लॉजिक देखते हैं। अगर वो नॉर्मली बढ़ रहा हो तो उसमें प्लस एडिशन वाला लॉजिक जो है वो लगता है। तो यहाँ पर देखिए ज्यादा कुछ खास नहीं है, दो सौ, दो सौ, दो सौ, तीन सौ, तीन सौ, ठीक है, तो इतना कुछ खास यहाँ पर फर्क नहीं है, तो प्लस माइनस का एडिशन यहाँ पर जाएगा। अगर मैं देखूँ इन दोनों में कितना फर्क है, इन दोनों फर्क है तीस का, दो सौ दो और दो सौ पच्चीस में तीस का फर्क है। यहाँ कितना फर्क है, चालीस का, यहाँ कितना फर्क है, 50 का, और यहाँ कितना फर्क है, 60 का। तो आप देख रहे हैं यहाँ पर जो उनका गैप जो है वो 10-10 करके बढ़ता जा रहा है, लेकिन हमें इस तरफ जाना है तो 30-40 अगर आगे बढ़ रहा है तो इस तरफ हमारा कम हो जाएगा। तो 40 के बाद 30, 30 के बाद ऑब्वियसली क्या आ जाएगा, 20 आ जाएगा। और दो सौ दो, दो सौ दो में से अगर मैं बी ट्वेंटी को माइनस करूंगा तो आंसर मेरा क्या आ जाएगा यहाँ पर, इसमें से 182 will be the right answer. ठीक है, यहाँ पर सही आंसर क्या है हमारा, 182 हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए, There three of the following four letters clusters are alike in a certain way and one is different. ठीक है, पिक the odd. इसमें से आपसे पूछा गया है तीन लेटर आपके सेम है, एक आपका अलग है, तो चलिए इसको करते हैं, क्या कैसे हमें निकालेंगे इसको। ये देखिए आप एच जी एफ, या फिर मैं इसको बोल दूं एफ जी एच, ठीक है, पी आर क्यू पी, मैं इसको बोल दूं पी क्यू आर, ठीक है, एल के जे, या मैं इसको बोल दूं जे के एल, और यहाँ पर क्या है यू वी डब्ल्यू, ये हमारा इस तरफ जा रहा है। बाकी सारे नंबर हमारे इस तरफ मूव कर रहे हैं और सिर्फ एक नंबर जो है हमारा ये वाला, ये हमारा इस तरफ मूव कर रहा है। तो ऑब्वियसली इसमें क्या है, थर्ड वाला ही क्या है, इसमें ऑड वन आउट है, ये थर्ड वाला इन सबसे अलग है यहाँ पर। ओके, चलिए चलिए बात करते हैं इस लॉग की। स्टेटमेंट आपको यहाँ दी है, आपको तीन स्टेटमेंट दी गई हैं, उसके आपको कुछ चार कंक्लूजन है, इसका आपको आंसर निकालना है। करिए देखते हैं क्या है इसमें। ऑल कार्ड्स आर बॉक्सेस, सारे के सारे कार्ड जो हैं वो क्या है आपके बॉक्स है, ऐसे ही बनेगा ना। All boxes are torches, all boxes are torches and all torches are shoes. ठीक है, ये आपके यहाँ पर इसका वेन डायग्राम बन चुका है। अब आपसे यहाँ पूछा गया है कि क्या ऑल शूज आर टॉर्च, सारे शूज टॉर्च होंगे? नहीं होंगे, क्योंकि टॉर्च शूज के अंदर है, शूज टॉर्च के अंदर नहीं है। ऑल टॉर्चेस आर बॉक्स, ये रहा टॉर्च ये रहा बॉक्स, फिर वही चीज नहीं होगा। All box are card, all box are cards बिल्कुल नहीं, क्योंकि इसमें उल्टा बोला गया है। और लास्ट आपसे पूछा गया है ऑल कार्ड्स आर शूज, ये रहे आपके कार्ड्स, ये रहे आपके शूज, बिल्कुल भाई ये जो कार्ड्स वाला पार्ट है ये शूज के अंदर तो आ ही रहा है ना। ठीक है, तो फोर्थ आपका बिल्कुल यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। तो ओनली कंक्लूजन फोर्थ फॉलोज, ये है आपका first. Okay, so first will be the right answer इसमें आपका। ओके, आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। नहीं आया है, आपको कोई भी किसी भी तरह की क्वेरी हो इस पूरे सेशन में, किसी भी तरह का आपको डाउट हो किसी क्वेश्चन में, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, मैं ट्राई करूंगा आपके प्रॉब्लम को सॉल्व करने की। और आपको अगर आपको कुछ नए टाइप के क्वेश्चन आपको चाहिए हो तो मैं भी आपके लिए यहाँ पर वो लेकर आ जाऊंगा। Okay, in a certain code language fructus is coded as 108, sprinter is coded as 119, तो मैस्कुलिन को मैं कैसे कोड करूंगा ये आपसे यहाँ पर पूछा गया है। ओके, तो इस तरह क्वेश्चन जो आप आपके सामने आते हैं तो उसमें आपको क्या करना चाहिए, आपका जो बेसिक, बेसिक जो अप्रोच है क्वेश्चन करने की वो क्या होती है, उसमें आप क्या करते हैं कि जो आपके अल्फाबेट्स है ना उनके जो नंबर्स होते हैं उनको आपको क्या करना था, उन सबको आपको ऐड करके देखिए आप। ठीक है, अगर नंबर बहुत बड़ा जा रहा है, अगर मान लो 10 आपको लेटर्स दिए गए हैं और नंबर्स आपका जो 1000 में 2000 में जा रहा है, तो तब आप उसको मल्टीप्लाई कीजिए। लेकिन अगर आपको वो नंबर ही 100 के आसपास या 100 के आसपास ही है, मतलब छोटी रेंज में है, तो उसको आप ऐड करने की ट्राई कीजिए। पहली अप्रोच आपकी वही रहनी चाहिए हमेशा इस तरह के क्वेश्चन को करने की। तो जैसे यहाँ पर आपसे बोला गया फ्रक्टस, इसको जरा हम लिख, लिखने की ट्राई करें यहाँ पर फ्रक्टस को, F R U C T U S, ठीक है। एफ आप आता है आपका छह पर, आर आता है आपका अट्ठारह पर, यू आता है आपका इक्कीस पर, सी आता है आपका तीन पर, टी आता है आपका बीस पर, यू आता है फिर आपका इक्कीस पर, और एस आता है आपका उन्नीस पर। ये इस तरह से आपके जो हैं वो नंबर जो आते हैं। अभी नंबर को अगर मैं ऐड करता हूं तो ऐड करके मुझे क्या मिलेगा, यहां से मिलेगा चौबीस, यहां से मिलेगा फिर मुझे चौबीस, यहां से मिले मुझे इकतालीस, और यहां से मिल जाएगा उन्नीस। इकतालीस उन्नीस को मैं, मैं फिर से ऐड कर दूं तो यहां से मिल जाएगा मुझे साठ, ठीक है। चौबीस चौबीस अड़तालीस, ओके, और प्लस साठ, तो ये आ जाएगा मेरा एक सौ आठ। अब ये देखिए अड़तालीस और साठ को मैंने ऐड किया, कितना है एक सौ आठ। यहाँ पर भी क्या दिया गया मुझे एक सौ आठ मुझे यहाँ पर दिया गया है। मैं पेन का कलर चेंज कर लेता हूँ यहाँ पर, ठीक है। I think ये विजिबल है, एक सेकंड, ठीक है। तो यहां से मुझे, मुझे मिल गया एक सौ आठ मुझे मिल गया। अब जरा दूसरे वाले को करके देखते हैं यहाँ पर क्या बोला गया है। फिर बोला गया आपसे sprinter, S P R I N T E R. तो अगर आपको यहाँ पर एक ही बात, एक ही चीज दी होती फिर तो श्योर था कि हम उसको आगे बढ़, आगे, आगे लेके चल सकते हैं, फिर अपना हम क्वेश्चन निकालते हैं। बट आपको यहाँ पर दो ऑप्शन गिवन है, आपको दो यहाँ पर टाइप्स गिवन है, उसके बेस पर आपको थर्ड को निकालना है। तो सेकंड को भी हम यहाँ पर एक बार क्रॉस चेक कर लेते हैं। स्प्रिंटर को कैसे करेंगे, ये आता आपका उन्नीस पर, ये आता आपका सोलह पर, ये आता आपका अट्ठारह पर, ठीक है, ये आता आपका नौ पर, ये आता आपका चौदह पर, ये बीस, ये पाँच और ये आपका अट्ठारह। इस तरह से आ रहा है। उन्नीस, सोलह, पैंतीस, सत्ताईस, चौंतीस और तेईस। चौंतीस और तेईस हमारे हो जाएंगे सत्तावन और पैंतीस तेईस हमारे हो जाएंगे बासठ, ठीक है। अब इनको मैं ऐड करता हूँ आगे, सात और दो नौ, पाँच और छह ग्यारह, तो एक सौ उन्नीस। देखो एक सौ उन्नीस आ गया। तो अब यहाँ से हम क्या हो गए, इसके लिए हम पूरी तरह से श्योर हो चुके हैं कि हमें, हमें जो अल्फाबेटिकल जो हमारी सीरीज है उनको हमें ऐड करना है नंबर्स को, जो जिस, जिस पर वो आते हैं सीक्वेंस को, और फिर हमें उसको, उसका आंसर निकालना है, ठीक है। तो अब जरा मैं निकालूं मैस्कुलिन को, मैं इसको डिलीट करता हूं यहाँ पर। चलिए मैस्कुलिन को लिखता हूँ यहाँ से। एम मेरा आता है तेरह पर, ए आता है एक पर, एस आता है मेरा उन्नीस पर, सी तीन पर, यू मेरा आता है इक्कीस पर, एल आता है मेरा बारह पर, आई आता है नौ पर, एन आता है मेरा चौदह पर, और ये आता है मेरा पाँच पर। चौदह पाँच उन्नीस और नौ अट्ठाईस, इक्कीस और बारह तैंतीस और तीन छत्तीस, और उन्नीस और एक बीस और तेरह तैंतीस, तीस और तीस साठ, sixty nine plus twenty eight, आठ और नौ सत्रह, छह और दो आठ और एक नौ, नाइन्टी सेवन है भाई इसका आंसर है कहीं पे यहाँ पर बिल्कुल है, ठीक है। तो नाइन्टी सेवन थर्ड वाला जो है इसका third one will be the right answer. I hope आपको ये पार्ट समझ में आ गया, ठीक है। बेसिकली क्या है आपको रीजनिंग में क्या है, अप्रोच है।
इनके लिए आप क्या कर सकते हैं, आपको एक ही टाइप के, अगर मान लो आपके 10 या 12 टॉपिक हैं, एक टाइप के आप एक, एक ही टाइप के आप पचास पचास सवाल आप लगा लीजिए, तो आपको ना पैटर्न जो है वो याद हो जाएंगे कि किस किस पैटर्न में है, क्या चीज़ें चीज़ें आती हैं। और बेसिकली इस बार तो उसका पैटर्न जो है वो भी आपका एसएससी बेस्ड रहने वाला है, तो उस पर थोड़ा सा आप, आप थोड़ा सा और ध्यान दीजिए, आप क्वेश्चन कीजिए, जितने क्वेश्चन आप प्रैक्टिस करेंगे उतने ज़्यादा आपको एग्जाम में क्या होगा, फायदा होगा। ओके, चलिए नेक्स्ट, चलिए एक और सीरीज है हमारे पास। A series is given with the one term missing, select the correct alternative from the given ones that will complete series. ठीक है, आपके सामने एक सीरीज यहाँ पर आपको गिवन है, N M R Q N D Z G N U H W N L P M. तो एन एन देखो सब में सेम है, तो एन तो हमारा सेम रहेगा रहेगा, और यहाँ पर भी सारा एन में सेम है, तो इसका हमें कुछ मतलब नहीं रहना है। आगे देखते हैं एक बार, आगे हमें क्वेश्चन ये कैसे दिया गया है, जरा आप इनके क्वेश्चन को करने हो क्या, क्या तरीका, वही तरीका है। पहले इनके हम जो नंबर्स हैं उनको एक बार यहाँ जरा यहाँ लिख लेते हैं, ठीक है, किस तरह पे यहाँ पर ये नंबर आपको गिवन है, ठीक है। तो इसको छोड़ दो आप, सीधा एम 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 से स्टार्ट करते हैं। एम आता है मेरा तेरह पर, आर आता है मेरा अट्ठारह पर, क्यू आता है मेरा सोलह पर, ठीक है जी, डी आता है मेरा चार पर, जेड आता है मेरा छब्बीस पर, और जी आता है मेरा आठ पर, सॉरी सात पर, ठीक। फिर उसके बाद यू आता है, उसके बाद मेरा इक्कीस पर, एच आता है मेरा आठ पर, डब्ल्यू आता है मेरा तेईस पर, और L P M, L P M में अगर मैं आऊं तो यह मेरा बारह, ये है मेरा सोलह और एम है मेरा तेरह पर। ये इस तरह से हमारी सीरीज जो बनेगी। तो इन्हीं के बीच में आपस में जो डिफरेंस है हमें वो यहाँ पर निकालना है। तो जरा देखो यहाँ पर क्या हो सकता है, यहाँ पर कितना डिफरेंस है, माइनस नाइन का, यहाँ कितना है प्लस सेवनटीन का, और यहाँ फिर कितना है माइनस नाइन का। तो ये आपको एक पैटर्न दिख रहा है, minus nine plus seventeen minus nine, तो अगले में भी क्या होना चाहिए, प्लस सेवनटीन होना चाहिए, है ना। तो बारह और सत्रह कितने होते हैं, उनतीस होते हैं, लेकिन लेटर्स हमारे छब्बीस तक आते हैं, तो छब्बीस के बाद तीन ए बी सी, सत्ताईस अट्ठाईस उनतीस ए बी सी। अब सी से देख लो यहाँ पर कौन सा क्वेश्चन बन रहा है, बस ये देखो बिल्कुल खत्म सवाल, ठीक है। सेकंड ऑप्शन है एन सी एक्स सी, आगे करने की जरूरत ही नहीं है। अगर आपको पहले यहाँ पर पैटर्न बिल्कुल ठीक मिल गया, आगे आपको यहाँ पर करने की जरूरत ही नहीं है, ये आपका ऐसे है। आगे आप करना चाहें तो वो भी आप कर सकते हैं, जैसे कि अगर यहाँ पर 18 और 18 में यहाँ पे 8 का फर्क है, प्लस 26 और 8 में कितना है, यहाँ भी हमारा प्लस एट का है, क्योंकि 26 के बाद दो हमारे आएंगे 28 तक, और 28 के बाद सॉरी 26 लास्ट वर्ड है, और उसके बाद 8 हो गया प्लस एट, और फिर हम 8 करेंगे फिर प्लस एट, फिर मैं 8 करूंगा प्लस एट, तो 16 और 8 मेरा 24, और 24 मेरा किस पे आता है, मेरा एक्स, एक्स पर, तो एन सी एक्स, तो ये और डबल श्योरिटी हमारी यहाँ पर हो गई है, समझ गए। तो इस तरह से हम क्वेश्चन को इसमें आगे अप्रोच इस क्वेश्चन की लेकर जाएंगे, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है, select the option that is related to the fifth number in the same way as the second number is related to the first number and to fourth number. ठीक है, वही मतलब है यहाँ पर, इसका मतलब इससे है, इसका मतलब इससे है, इसका मतलब कि यहाँ पर किससे होना चाहिए, ये आपके सामने यहाँ पर ऑप्शन गिवन है। करते हैं इसको, 19 के बाद लिखा है 324, है ना, 19 के बाद लिखा है 324। अब देखो 324 जो है वो होता है मेरा 18 का स्क्वायर, ठीक है। इसमें से मैंने एक घटाया और उसका फिर स्क्वायर कर दिया, ठीक। 25 576, ये होता है मेरा 24 का स्क्वायर, इसमें से एक घटाया, इसको मैंने स्क्वायर कर दिया, ठीक। तो सिंपल है, आपको नंबर में से एक माइनस करना है, फिर उसका फिर आपको उसको आगे स्क्वायर करना है। तो 9 का एक में से एक कम होगा 8, 8 का स्क्वायर हो जाएगा 64, 64 देख लो भैया किसमें है, सेकंड वाले में है, ये आपका बिल्कुल यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। समझ गए इसको। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, after arranging the given words according to dictionary, ठीक है। डिक्शनरी में वर्ड्स जो है आपको अरेंज करने हैं और आपसे पूछा गया है कि फिफ्थ पोजीशन पर इसमें से कौन सा आएगा। 5 लेटर आपको गिवन है, फिफ्थ पोजीशन में मतलब सबसे लास्ट में यहाँ पर आपके पास कौन सा आएगा। तो P O P P O P P O P P O P, ठीक है, 3 लेटर आपके यहाँ पर सब में सेम है, तो इनको तो हम देखेंगे नहीं, इससे आगे हम चलेंगे। अब देखो यू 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 सब में दिया गया है और एक में ई है और एक में पी है, ठीक। तो ई सबसे आएगा पहले पे, ठीक, पी आएगा उसके बाद दूसरे पे, है ना, ऐसी होगा। उसके बाद यू यू यू, ये फिर भी इन, इन तीनों में फिर से डाउट है गया, तो इसको हम यहाँ छोड़ देते हैं। फिर एल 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 इसको भी छोड़ देते हैं, फिर ए ए ए इसको भी छोड़ दिया क्योंकि यहाँ तक सब कुछ सेम रहेगा। और फिर अगर हम आगे चलें तो आर है, टी है, सी है, तो सी सबसे पहले आता है तीसरे नंबर पे, उसके बाद फिर हमारा यहाँ पर, अ, आर आएगा क्योंकि आर आता है 18 पर और टी आता है मेरा 20 पर। तो फोर्थ वाला, सेकंड वाला पार्ट जो है पॉपुलेशन जो है वो इन पांचों में से सबसे लास्ट में आएगा। डिक्शनरी बेसिकली ही तो होती है ना, डिक्शनरी को आप चेक कैसे करते हैं, लेटर बाय लेटर आप उसको चेक करने लगते हैं, एक लेटर फिर सेकंड लेटर फिर सेकंड लेटर, ऐसे करके उसको आप आगे चेक करते हैं। तो यहाँ पर क्या आएगा, पॉपुलेशन आपका फोर्थ लेटर होगा, तो मतलब number 1 will be the right answer. तो यही था, ठीक है, हाँ जी, तो यही था इस वीडियो में हमारी तरफ से, जिसमें मैंने आपको एक छोटा, मैंने आपको एक मॉक टेस्ट कराया है एक रीजनिंग का, कि आपको रीजनिंग में इसी तरह के क्वेश्चन जो है वो मिल जाएंगे। कमेंट बॉक्स में आप जरूर लिखिएगा कि सेशन आपको कैसा लगा। अगर आप, अगर आपने अभी सेशन, अभी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और इस वीडियो को मैक्सिमम आप शेयर कर दीजिए। आपकी कोई भी क्वेरी हो इस वीडियो के रिगार्डिंग आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, मैं ट्राई करूंगा वहां पर चीज़ें सॉल्व करने की, या फिर आपकी अगर एग्जाम से रिलेटेड आपकी कोई क्वेरी हो तो वो भी आप यहाँ पर मुझे बता सकते हैं। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और इसमें इस वीडियो को आप शेयर कीजिए मैक्सिमम इतना हो सके और अच्छे से पढ़ाई कीजिए, ठीक है। तो तब तक very good day and thank you.